एटा से बड़ी खबर, जहां दबंगों के हौसले हुए हैं बुलंद। छत से पथराव करते हुए वीडियो हुआ है वायरल। दबंग ने हाजी मोहम्मद पर किया पथराव। पीड़ित हाजी मोहम्मद ने लगाया है आरोप। पीड़ित ने पुलिस प्रशासन से लगाई है फिलहाल मदद की गुहार। दबंग अनुराग शास्त्री पर कार्रवाई की मांग की जा रही है। तो एटा से खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां दबंगों के हौसले इस वक्त बुलंद होते दिखाई दे रहे हैं, जहां छत से पत्थर फेंकते हुए का वीडियो इस वक्त वायरल हो रहा है। दबंग ने हाजी मोहम्मद पर पथराव किया है। पीड़ित हाजी मोहम्मद ने आरोप लगाया है, जहां पर पीड़ित ने पुलिस प्रशासन से मदद की गुहार लगाई है। दबंग अनुराग शास्त्री पर कार्रवाई की मांग इस वक्त की जा रही है। वहीं जम्मू कश्मीर से बड़ी खबर, जहां भारतीय सेना ने घुसपैठ की कोशिश को किया नाकाम। सेना ने पाक के एक आतंकवादी को मार गिराया है। हथियार और गोला बारूद भी बरामद किए गए हैं। भारतीय सेना की ओर से ऑपरेशन अभी भी जारी बताया जा रहा है। तो जम्मू कश्मीर से बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां पर भारतीय सेना ने घुसपैठ की कोशिश को फिलहाल नाकाम कर दिया है। जहां सेना ने पाक के एक आतंकी को मार गिराया है और आतंकी के पास से हथियार और गोला बारूद को बरामद किया गया है। वहीं भारतीय सेना की ओर से ऑपरेशन अभी भी जारी बताया जा रहा है। वहीं रामपुर से बड़ी खबर, जहां एंटी करप्शन की टीम ने लिया है एक्शन, जहां दरोगा को रिश्वत लेते टीम ने रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। सिविल लाइंस कोतवाली में दरोगा से टीम फिलहाल अभी पूछताछ कर रही है। सूचना पर पहुंची थी मुरादाबाद एंटी करप्शन टीम। तो रामपुर से मामला सामने आया, जहां एंटी करप्शन टीम का एक्शन देखने को मिला है, जहां दरोगा को रिश्वत लेते हुए टीम ने रंगे हाथों पकड़ा है। वहीं एंटी करप्शन की टीम ने फिलहाल दरोगा को गिरफ्तार कर लिया है। सिविल लाइंस कोतवाली में दरोगा से टीम इस वक्त पूछताछ कर रही है। आपको बता दें कि सूचना के आधार पर मुरादाबाद एंटी करप्शन की टीम पहुंची हुई थी, जिसके बाद अब उन्होंने एक्शन लेते हुए रिश्वत लेते एक दरोगा को रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर एंटी करप्शन की टीम दरोगा की गिरफ्तारी कर उसे लेते जाती दिखाई दे रही है। सिविल लाइंस कोतवाली में दरोगा से फिलहाल टीम पूछताछ कर रही है। मुरादाबाद एंटी करप्शन की टीम है जिसने इस पूरे मामले में एक्शन लिया है।
सिविल लाइंस कोतवाली में दरोगा से टीम फिलहाल पूछताछ कर रही है। वहीं इसी खबर पर तमाम जानकारी के लिए हमारे रामपुर संवाददाता तुषार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो तुषार, एंटी करप्शन टीम का एक बड़ा एक्शन देखने को मिला है, जहां दरोगा को गिरफ्तार किया गया है। क्या कुछ है पूरा मामला?
जी, मैं आपको बताना चाहूंगा, रामपुर में मुरादाबाद की एंटी करप्शन की टीम ने रामपुर की जो तहसील है स्वार, वहां पर ये इंचार्ज थे शोकेंद्र कुमार, इनको 20,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया गया है। और इनको अब एंटी करप्शन की टीम यहाँ रामपुर में सिविल लाइन थाने पर लेकर आई है। यहाँ पर पूरी जांच पड़ताल की जा रही है।
जी, तो जिस तरह से मुरादाबाद एंटी करप्शन टीम जो है उनकी ये कार्रवाई देखने को मिली है, ऐसे में मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि किस प्रकार से पूरी कार्रवाई की गई है। क्या दरोगा के खिलाफ कोई मामला दर्ज कराया गया था, कोई शिकायत दर्ज हुई थी?
जी, मैं आपको बताना चाहूंगा, ये एक मामला था महिला का, उसमें एक रेप का ये महिला थी, उसमें 164 के वो बयान के लिए वो आई थी, उसके बयान हुए थे। उसके बाद इन्होंने जो है 20,000 रुपए की मांग की थी, तो वो 20,000 रुपए लेके आई थी। इसकी सूचना जब मुरादाबाद के एंटी करप्शन टीम को पहुंची तो वो तत्काल प्रभारी तुरंत यहाँ पर आई। आने के बाद उन्होंने मौके पर रंगे हाथों उनको गिरफ्तार किया गया।
जी तुषार, तो जिस तरह से टीम फिलहाल पूछताछ कर रही है सिविल लाइंस कोतवाली में दरोगा से, ऐसे में आगे की क्या कुछ कार्रवाई रहने वाली है टीम की?
जी देखिए, कार्रवाई तो अब ये सब बाकी तो खैर कार्रवाई तो हो रही है, लेकिन ये अब इसके बाद ये तुरंत सस्पेंड होंगे। जी।
जी, तो बहुत बहुत धन्यवाद तुषार आपका इस तमाम जानकारी के लिए। तो रामपुर से आपको बड़ी खबर बता रहे हैं, जहां पर एंटी करप्शन टीम की बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है, जहां पर एक दरोगा को रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। वहीं सीतापुर से बड़ी खबर, जहां प्रधान और महिला के बीच हुआ विवाद, दोनों समर्थकों के बीच जमकर चले हैं लाठी डंडे। वहीं विवाद में कई लोग घायल बताए जा रहे हैं। सड़क बनाने के विरोध में ये मारपीट की गई थी। तमवार थाना क्षेत्र के भिटना कला का ये पूरा मामला इस वक्त हम आपको सीतापुर से बता रहे हैं, जहां प्रधान और महिला के बीच विवाद देखने को मिला, दोनों समर्थकों के बीच जमकर लाठी डंडे चले हैं। आप वीडियो देख सकते हैं, जहां पर मारपीट का वीडियो जो है हम आपको दिखा रहे हैं। देख सकते हैं किस प्रकार से दोनों पक्षों के बीच जमकर लाठी डंडे चले हैं। तंबोरा थाना क्षेत्र के भिटना कला का ये मामला हम आपको सीतापुर से बता रहे हैं, जहां पर प्रधान और महिला के बीच में विवाद हुआ था, जिसके बाद दो पक्षों के बीच जमकर मारपीट देखने को मिली है। वहीं विवाद के बाद कई लोग घायल भी बताए जा रहे हैं।